हेलो नमस्कार मैं हूँ अकांकशा और एक बार फिर से आपके सामने हाजर हूँ आई बीसी 24 के सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म में चुनावी कवरेज लेकर जी हाँ देखिए मध्यप्रधेश ओ या फिर 36 कर आई बीसी 24 हर एक चुनाव से जड़ी हुई खबर आप तक पहु पहुचे हुए हैं महाकौशल को साधने के लिए जबलपुर के आज वो दौरे पर रहे कॉंग्रिस पर उन्होंने प्रहार किया तो बीजेपी पर प्रहार करने का मोर्चा समाला प्रियंका गांधी ने और देखिए कहा यहीं जा रहा है कि मध्यप्रधेश की जिम्मेदार प्रियंका गांधी को उन्होंने चुरावी शंखनात किया था जबलपुर से महाकौशल से और आज उसी महाकौशल को साधने के लिए प्रधानमंती नरेंद्र मोधी यहां पर पहुचे हुए हैं जो इससे पहले सिर्फ दो दिन पहले गौलियर पहुचे थे गौलियर पहुचने के बाद अब वो जबलपुर में हैं और रानी दुर्गावधी के समारक का उन्होंने लोकारपन किया उससे पहले उन्होंने रैली की उसकी तस्वीरे भी आपने आई बीस 24 पर देखी लेकिन आपको हम यहां पर सुनवा रहे हैं प्रधारमंती नरेंद्र मोधी प्रियंका गांधी ने क्या कहा यह तो आपको सुनवाएंगे ही लेकिन यह सुनना बहुत जादा जरूरी हो जाता है कि पी सी सी चीफ ने किस तरह से सेम श्रिवरासिंग चोहान पर करारा प्रहार किया है क्या उन्होंने कहा आई आपको सुनवाता है राज्मीती बहुत हो गई आपको यह दुखी के सान जिसको खाद और बीच के लिए भटकना पड़ता है जिसको नियाई के लिए भटकना पड़ता है आप इसकी अवाज सुन नहीं सकते आपके कान नहीं चलते आपको ये बेरोजगार नौजबान नहीं दिखते आपकी आँख नहीं चलती कान नहीं चलते शिवराजी आँख नहीं चलती पर आपका मुह बहुत चलता है मुह चलाने से मुह चलाने में और प्रदेश चलाने में बहुत अंतर है आपने जो धोका दिया है जो धोका दिया है अटारा साल में शिवरा सिंग्जी तो नारियल अपने जेब में लिए गूमते हैं जब सडक का नारियल फोड़ने जाते हैं नारियल तो तूडता नहीं सडक जरूर तूड़ जाती है पतों शिवराँ सिंग जी की घोशना मशीन, डबल स्पीट पर चल रही है, डबल स्पीट के चुनाफ दिखरा है, उनकी जूट की मशीन, डबल स्पीट पर चल रही है, शिवराज सिंग के जूट तो जूट को भी शर्मा देते हैं ये शिवराज सिंग जी आपको पूरे प्रदेश ने पैचान लिया है तो सुना आपने क्या कुछ कह गए हैं यहाँ पर पूर्वी सियम कमलाद की सियम शिवराज सिंग चोहान को अब कुछ दिखाई नहीं देता है अब कुछ सुनाई नहीं देता है अब सर्फ वो बोल रहे हैं और इससे पहले भी कमलात कह चुके हैं सियम शिवराज सिंग चोहान को कि वो घोशना मशीन बन चुके हैं मशीन मंतरी बन गए हैं मुख्य मंतरी की जगा डबल स्पीड से उनकी जूट की मशीन चल रही है यानि कि सियम शिवराज सिंग चोहान जहां जा रहे हैं सौगात दे में लाए हुए हैं लेकिन प्रियंका गांधी आज जब राजगर पहुंची सबसे पहले मोहन खेडा जैन तीर्थल जाकर कि उन्होंने दर्शन किये और उसके बाद बीजेपी पर जब वो प्रियंका गांधी ने इसको लेकर के भी निशाना साधा अपरात को लेकर के अन्होंने निशाना साधा ब्रश्टाचार को लेकर के उन्होंने निशाना साधा उनका कहना है कि यहां की जो अधिकारी है यहां की जो नेता है आकंट ब्रश्टाचार में डूबे हुए हैं गले तक वरश्टाचार में डूबे हुए तो वो तमाम मुद्दे हैं जो लगातार वो उठा रही है इससे पहले भी जब वो गॉलियर पहुंची थी तो उन्होंने कहा था सिंधिया का गड़ क्यूंकि कहा जाता है गॉलियर को तो उन्होंने कहा था कि सिंधिया के जो विधायक फरुष्ट के शिकार हुए और उन्हों ने हमारी सरकार गिराई लेकिन इस बार कॉंग्रेस की सरकार बनेगी उन्होंने ये दावा किया है कई उन्होंने यहाँ पर प्रहार किये बीजेपी की उपर तो वहीं बीजेपी की तरफ से मोर्चास आथ सम्हाला है महा कौशल को साधने के लिए महा कौशल की बात मैं जरूर करूँग लेकिन उससे पहले मैं आपको ज़रा मालवा निमाड के बारे में बता दू देखिए मालवा निमाड के बारे में कहा जाता है कि ये आधिवासी बहुल शेत्र है और जिसने मालवा निमाड की जातर सीटों को अपने कब्ज़ें में कर लिया सरकार उसकी बंती है लेकिन पिछले बार बीजेपी को यहां से काफी फायदा हुआ था क्योंकि मालवा निमार में कई दिगज नेता है बीजेपी के और इसलिए माना जा रहा है कि अब जो नई लिस्ट आएगी बीजेपी की उसमें कई मालवा निमार के जो बड़े छत्रप है उन्हें यहां पर जरूर प्रधिनित्व दिया जा सकता है उन्हें यहां पर टिकेट दी जा सकती है महाकौशल को साधने के लिए प्रधारमंती नरेंद्र मोदी आये हुए हैं आज वो बड़ा एक रोडशो कर रहे हैं और अब आप जाहिर सी बात है आप सोचेंगे कि चनाओ के पहले आखिर क्यों पहुँँ पहुचे है प्रधारमंती नरेंद्र मोदी रानी दुर्गावती के समारक के उनको अभी क्यों याद आई है तो अब समझ सकते हैं आप कि चनाओ का चकर है और चनाओ में जनिता को साधने के लिए उन्हें लुभाने के लिए प्रधारमंती नरेंद्र मोदी अब अध्यप्रदेश में ताबरता और दोरे कर रहे हैं महाकोशल क이 अगर में बात करू तो 38 सीटे हैं और बहुत यहां का जो समीकरन है बहुत दल्चस्प हो जाता है 38 सीटे है कुल और उसमेंसे जातर सीटे आदिवासी बाहुल शेतर की है 2013 के अगर मैं बात करूँ तो जितनी सीटे 2018 में कॉंग्रिस को मिली थी उतनी ही सीटे 2013 में बीजेपी को मिली थी महाकौशल लगभग हाथ से निकल ही गया था बीजीपी के जैसे तैसे वहाँ पर उसने अपनी नाक बचाई लेकिन अब चुनावी शंखनाद भी जब प्रियंका गांधी ने किया था जब वो पहुँची थी चुनावी शंखनाद करने के लिए मद्यप्रदेश के पूरे एलेक्शन का तो उन्होंने महाकौशल से ही किया था मा नर्मदा ने दिके गौरी घाट वो वहाँ पर पहुँची थी मा नर्मदा को उन्होंने जल अर्पित किया और वहाँ से चुनावी शंखनाद किया था और अब प्रधानमंती नरेंद्र मोधी वहाँ पर पहुँची और इससे आप समझ सकते हैं कि एक ही दिन दो प्रियंका गांधी यहां नरेंद्र मोधी सब समझ सकते हैं कि मद्यप्रदेश के लिए इस वक्त किस तरह से सत्ता की लड़ाई जारी है और कमलनात ने क्या कहा इसको लेकर के अब वार पलट वार सियासी प्रतिक्रियाय तो हमें देखने को मिलेंगी ही लेकिन आप क्या सो हो जाएगा और यदि आपको महाकोशल के और समीकरन समझने हैं आपको मालवा निमाड के और समीकरन समझने हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजेगा और आपको क्या लगता है कि वाकई इस बार प्रियंका गांधी सीधी टकर दे पाएंगी प्रधार्मिंती अरेंद्र मोधी को कि लगातार प्रयंका गांधी है वो सियम् शिवराज सिंग चोहान पर काफी अटाकिंग मोड में हम देखते हैं सब लोग यहां पर सियम् शिवराज सिंग चोहान को गेर रहा है क्योंकि अभी तक उनकी टिकट का एलार नहीं हुआ है तो उनका कहना है कि वो CM के face हैं ही नहीं जितने candidates हैं सभी CM के face हैं बीजेपी का ये कहना है कि हम सामविक नेतिर्थ में लड़ेंगे और इसलिए CM शिवराज सिंग चोहान को लेकर के लगातार attacking mode पर है Congress तो आपको भी क्या यही लगता है कि यदि एक बार फिर से BJP की सरकार repeat होती है तो इस बार क हर एक चुनावी खबर से update रहने के लिए हर एक खबर का पूरा update जानने के लिए नमस्कार